यूपी के अमेट का नगर में बीती रात बीएस्पी नेता जोरगाम महंदी के बेटे आरेफ और ड्राइवर पर जानलेवा हमला किया गया बदमाशों ने अंधध उन फाइरिंग की जिसमें बीएस्पी नेता का ड्राइवर सुभीत यादब खायल हो गया घटना हंसवर ठाना शेत्र की है वीतीरात आरेफ और ड्राइवर दोनों एक चाय की दुकान पर बैठे हुए थे और उसी दौरान हमला किया गया बाइक सवर हमलावरों की संख्या 10 से 12 के बीच बताई जा रही है पिरत पक्ष का आरोप है कि पहले भी इनके साथ मार पीट की गई लेकिन पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की साथ ही आपको बता दे कि BSP नेता जुरगाम महंदी पर पिछले 28 अपरेल को भी हमला हुआ था जिसमें उन्हें 6 गोलियां लगी थी इस स्वारदात का ड्राइवर शुभीत चश्मदीद गवा था और इस मामली में माफिया खान मुबारक के खिलाब केस दर्च किया गया था चैपी रादा तब तक देखा कि 10-12 लोग आए बाइक से खान मुबारक के साथ उसके बाद जो है दवडा के गोली मानना शुरु कर दिये चार-पांच फायरिंग के उसमें एक चर्रा लगा हमको उसके बाद हम लोग भाग ले हल्ला मचा तो यह बादे हो लोग फिर वापस भाग दे तो आपको बताते हैं कि बेस्पी नेता के बेटी पर यह हमला हुआ है 10 से 12 संख्या बताई जा रही है हमलावरों की दरसल एक चाय की दुकान पर बेस्पी नेता का बेटा और ड्रैवर बैठे हुए थे लेकिन अचानक से वहाँ पर बाइक सवार बदमाश आए और उन्होंने गोलियां चलाई मौके से फरार हो गए लेकिन पिर्थ पक्ष का कहना है कि पहले भी ऐसा हमला हो चुका है लेकिन पुलिस ने इस मामले में कोई कारवाई नहीं की कि अचानक से लेकिन पुलिस ने नहीं की